अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद, हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो दोनों जहानों का परवरदिगार है। आज हम आपके लिए dopiyaza anda की रेसिपी लेके आए हैं। बहुत ही आसान तरीके से हमने आपको बताया है और काफ़ी टेस्टी हमने बनाया है। बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही झटपट से, बहुत ही जल्दबाजी में अगर आप बनाना चाहें तो आप ये रेसिपी बना सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं इसको हमने कैसे बनाया है और इसके लिए हमने क्या-क्या सामान लिया है। देखिए यहाँ पे हमने प्याज ली हुई है, चार मीडियम साइज़ की प्याज हमने ली हुई है। प्याज ज़्यादा जाएगी इसमें। चार अंडे हैं, चार मीडियम साइज़ की प्याज हमने ली हुई है। और यहाँ पे देखिए धनिया पाउडर हमने दो चम्मच लिया है, एक चम्मच हमने लाल मिर्च का पाउडर लिया है और एक चम्मच हमने गरम मसाले का पाउडर लिया है। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर है और आधा चम्मच हमने नमक लिया है। नमक अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। गरम मसाले में हमने तेज़पत्ता, दालचीनी और सफ़ेद इलायची ली हुई है। एक टमाटर हमने लिया, इसे बारीक बारीक कट कर लेंगे और तीन सब्ज़ मिर्चों को लिया, हम इसे बीच से स्प्लिट कर लेंगे। चार अंडे का इस्तेमाल हमने किया है। अदरक लहसुन का पेस्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कढ़ाई में हम तेल गरम होने के लिए रखेंगे। तेल गरम हो चुका है तो इसमें हम अपनी प्याज शामिल कर देते हैं। सबसे पहले प्याज को शामिल करेंगे और इसमें हम अपने खड़े गरम मसाले भी ऐड कर देंगे और प्याज को हम फ्राई करेंगे। आंच को हम थोड़ा सा लो कर देंगे। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई करके गोल्डन नहीं करना है, बस हल्की सी नरम हो जाए और हल्का सा कलर आ जाए, इतनी देर तक हमको प्याज को फ्राई करना है। देखिए कुछ इस तरीके की प्याज हो चुकी है। तो इसमें आइए हम अपने सभी मसाले शामिल कर देते हैं साथ ही में। फटाफट से हमने देखिए अपने पाउडर मसाले इसमें शामिल कर दिए और इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे और फ़ौरन से हम टमाटर भी शामिल कर देंगे। सभी कुछ हम साथ ही में शामिल कर देंगे। बहुत ही ईजी और बहुत ही क्विक सी रेसिपी है। रेसिपी पसंद आया करें तो लाइक भी कर दिया करें। आप इस स्टेज पे कर दें, बाद में करना आप बिल्कुल भूल जाते हैं। तो देखिए इसको हम थोड़ा चला के फ्राई कर लेते हैं। एक आध मिनट तक हमने फ्राई किया है और उसके बाद अब इसको हम ढक्कन लगा देंगे दो मिनट के लिए, ताकि टमाटर हमारे अच्छे से नरम हो जाएं। तो उसके बाद हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। दो मिनट के बाद हम ढक्कन को खोल के चेक करते हैं। देखिए अच्छे से पकने लगा है, टमाटर भी काफ़ी नरम सा दिख रहा है। तो इसे हम थोड़ा सा चला चला के अच्छे से भून लेते हैं। इस स्टेज पे आके हम अपनी हरी मिर्चों को बीच से स्प्लिट करके इसमें शामिल कर देंगे। बहुत ही अच्छे से हमने इसको भून लिया है, टमाटर बहुत ही अच्छे से इसके साथ मिक्स हो चुका है। तो इसमें मिर्च भी शामिल करके हम थोड़ा सा भूनेंगे और हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे। पानी अब हमारा अच्छा खासा खुश्क हो चुका है, थोड़ा सा पानी हम शामिल करके इसे अच्छे से भून लेंगे। पानी के साथ भी हम इसकी खूब अच्छे से भुनाई कर लेंगे एक बार।
और इसके बाद अब हम उसी प्याली से, छोटी प्याली से हमने एक प्याली पानी शामिल कर दिया है। मसाला भुनने के बाद हमने पानी शामिल कर दिया है और आँच को अब हम थोड़ा सा कम कर देंगे और इसमें हम शामिल करेंगे अंडे। इस तरीके से हम तोड़ के बस अंडे इसमें शामिल करते चले जाएंगे। देखिए चार अंडे थे, हमने इस तरीके से शामिल कर दिया है। बहुत ही झटपट से एक क्विक सी रेसिपी तैयार हो जाती है, मिनटों में तैयार होती है। हमको बनाना था अभी, अचानक से मेहमान आ गए थे तो हमने सोचा इस तरीके से हम बना रहे हैं तो थोड़ा सा आपके साथ शेयर भी कर लेते हैं। वीडियो अच्छा लगा करे तो लाइक कर दिया करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाय खैर दे। देखिए इस तरीके से हम अंडे डाले हैं और इसके बाद इसमें हम शामिल करेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। अंडों के ऊपर डाल देंगे तो थोड़ा सा खूबसूरत दिखेगा और हम थोड़ा सा हल्का सा नमक भी इसके ऊपर डाल देंगे। और अब हम इसमें शामिल कर रहे हैं शिमला मिर्च। इस तरीके से हमने कट कर ली है। अगर आपके पास हो तो ज़रूर शामिल करें, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट बढ़ जाता है। अगर ना हो तो कोई बात नहीं, स्किप भी कर सकते हैं। रेसिपी कंप्लीट तो बस हो चुकी है। देखिए इस तरीके से हमने शिमला मिर्च डाल दी और थोड़ी सी हम सब्ज़ धनिया से, बहुत ज़रा सी सब्ज़ धनिया से हम इसको गार्निश कर रहे हैं। और इसको फिर अब हम ढक्कन लगा के पकाएंगे लगभग तीन मिनट तक। अगर आपको पूरा फुल पका हुआ चाहिए तो तीन मिनट में बिल्कुल अच्छे से हो जाएगा। अगर आपको हल्की सी जर्दी उसकी कच्ची कच्ची सी चाहिए तो आप दो मिनट तक पका के इसको बंद कर सकते हैं। देखिए माशाल्लाह काफ़ी खुशबूदार, काफ़ी खूबसूरत सा हमारा अंडा बनके तैयार हो चुका है। झटपट से बनके तैयार हुआ, मिनटों में बनके तैयार हुआ है। बिल्कुल जैसा हमको चाहिए था वैसा हो गया है। तो यहाँ पे आके हम आँच को बंद कर देंगे और डिश को सर्व करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना हरगिज़ ना भूलें। साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाय खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में उम्र में बरकत अता फ़रमाए, आप लोगों की ज़िंदगियों में सुकून और मोहब्बत अता फ़रमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही किसी क्विक और मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।